Hello everyone, welcome to Adda247. I am Nimisha Bansal और आज की वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं कि PARAJUMBLES को कैसे अटेम्प्ट करना है। जनरली स्टूडेंट्स को बहुत डर होता है जब वो PARAJUMBLES के क्वेश्चंस देखते हैं, बट हमारी कुछ ऐसी ट्रिक्स एंड स्ट्रैटेजीज हैं जिनसे हम इन PARAJUMBLES को बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं और बहुत कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं। पहले मैं ये बता दूं कि PARAJUMBLES होते क्या हैं। जिन स्टूडेंट्स को डाउट है कि मैम PARAJUMBLES क्या होते हैं, PARAJUMBLES में आपको क्या दे रखा होता है बच्चों, बहुत सारे पैटर्न्स हैं। मैं आज एक पैटर्न की बात करूंगी। आपको फॉर एग्जांपल चार सेंटेंसेस दे रखे हैं, एक सेंटेंस ए है, एक बी है, एक सी है और एक डी है। आपको चार सेंटेंसेस दे रखे हैं, आपको इन चारों ही सेंटेंसेस को ऐसे अरेंज करना है कि इन चारों को अरेंज करके एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बन जाए। आपको चारों ही चारों सेंटेंसेस को ऐसे अरेंज करना है जैसे कि इन चारों ही सेंटेंसेस को अरेंज करके एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बन जाए। ऑप्शंस हमें कैसे दे रखे होंगे, फॉर एग्जांपल एक ऑप्शन उन्होंने दे दिया ए बी डी सी, एक ऑप्शन दे दिया ए सी बी डी और बाकी के दो ऑप्शंस और ऐसे दे दिए। अब आपको देखना है कि इन चारों ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो एकदम पैराग्राफ बना देगा। समझ में आया PARAJUMBLES क्या होता है? अब हम कुछ ट्रिक्स और स्ट्रैटेजीज पढ़ेंगे कि इन PARAJUMBLES को हम कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, इन PARAJUMBLES को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर मुझे वो ट्रिक्स यूज करना आ गया तो हार्डली मेरा ये क्वेश्चन पाँच से छः सेकंड का रह जाएगा अगर मैं उन ट्रिक्स की अच्छे से प्रैक्टिस कर लूँ। इस वीडियो में आपको वो ट्रिक बताने वाली हूँ, आपको PARAJUMBLE को कैसे देखना है। स्टेप नंबर वन, सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है, हम ऑप्शंस को देखेंगे और ऑप्शंस को देखने के बाद ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि पहला स्टेटमेंट क्या है। क्या चीज़ करनी है हमें, सीधी ऑप्शंस एंड ऑप्शंस को आप देखेंगे and try to identify, and you will try to identify. आप ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, क्या आइडेंटिफाई करेंगे, स्टार्टिंग स्टेटमेंट या फिर ओपनिंग स्टेटमेंट या फिर फर्स्ट स्टेटमेंट। आपका फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, कैसे इस चीज को करेंगे स्टूडेंट्स। फॉर एग्जांपल चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, P Q R S, Q R P S, S R Q P, S P Q R. आपने इन तीनों सारे सेंटेंसेस को देखा, आपको क्या समझ में आया ऑप्शंस को देख के कि या तो स्टेटमेंट मेरा पी से शुरू होगा, या तो जो मेरा पैराग्राफ है वो पी से शुरू होगा, या फिर मेरा पैराग्राफ जो है वो क्यू से शुरू होगा, या फिर मेरा पैराग्राफ एस से शुरू होगा। पहले मैंने आर को एलिमिनेट कर दिया और मुझे क्या समझ में आया कि जो मेरा पैराग्राफ है इन तीनों में से एक से शुरू हो रहा होगा, क्योंकि आर तो स्टार्टिंग में ऑप्शन में ही नहीं है। क्या स्टेप नंबर वन सभी को क्लियर है? स्टेप नंबर टू पे आते हैं। What is step number two?
अब आपको अगली बार अगला स्टेप में क्या करना है, you have to identify noun pronoun pairs. Identify noun pronoun pairs. बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप, आपके आधे से ज्यादा क्वेश्चंस PARAJUMBLES के इसी वाले स्टेप से सॉल्व हो जाएंगे। क्या हमारा स्टेप है नाउन प्रोनाउन पेयर्स को आइडेंटिफाई करना। मतलब देखो, मुझे फर्स्ट स्टेटमेंट से ये पता चला था कि या तो मेरा स्टेट, या तो मेरा पैराग्राफ पी से शुरू होगा, या मेरा पैराग्राफ क्यू से शुरू होगा, या मेरा पैराग्राफ एस से शुरू होगा। अब, अब आपने इन तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स को पढ़ा और आपको क्या मिला बच्चों, यहाँ पे राम लिखा हुआ है, यहाँ पे भी ही लिखा हुआ है, यहाँ पे भी ही लिखा हुआ है। तो क्या मैं इन तीनों चीज़ों को देख के कह सकती हूँ कि स्टार्टिंग सेंटेंस पी ही होगा? ध्यान से समझना इस बात को, अगर ये बात समझ गए 80% PARAJUMBLES के क्वेश्चंस आपके यहीं के यहीं सॉल्व हो गए। कि क्या मैं कह सकती हूँ कि अगर पी में राम लिखा हुआ था, क्यू में ही लिखा हुआ था, एस में ही लिखा हुआ था, तो स्टार्टिंग वाला सेंटेंस हमारा पी होगा, राम होगा। क्यों? क्योंकि a noun comes before its pronoun. A noun comes before its pronoun. एक नाउन अपने प्रोनाउन से पहले आता है। प्रोनाउन का मतलब क्या होता है? प्रोनाउन का मतलब होता है ऐसा वर्ड जो नाउन की जगह यूज हुआ है। तो नाउन पहले आएगा, बाद में प्रोनाउंस आएंगे, मतलब पी पहले आएगा और बाद में क्यू आएगा या बाद में एस आएगा। मुझे क्यू और एस समझ में नहीं आया, बट मुझे इतना समझ में आ गया इसी स्टेप को करने से कि पी मेरा पहले आएगा, तो जिस भी ऑप्शन में पी पहले था वो आंसर था। क्या ये चीज़ क्लियर है? एक क्वेश्चन का थोड़े से आपको हिंट और बताती हूँ। एक सेंटेंस है, सपोज आपने ऑप्शंस देखे, आपको क्यू में लिखा हुआ मिल रहा है राम एंड श्याम, क्यू में आपको लिखा हुआ मिला राम एंड श्याम, और एस में आपको मिला हुआ लिखा हुआ मिला ही। क्या क्यू एस कभी कोई पेयर हो सकता है? क्यू में लिखा हुआ था राम एंड श्याम, एस में लिखा हुआ था ही। क्या क्यू एस कभी पेयर हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि राम एंड श्याम है तो इसका प्रोनाउन क्या होना चाहिए राम और श्याम का? दे। तो वो सेंटेंस जिसमें दे आ रखा होगा वो क्यू के बाद आएगा। क्यू एस आपने एलिमिनेट कर दिया और जिस जिस ऑप्शन में क्यू एस ऑप्शन है उसको आप एलिमिनेट कर दोगे। कहने का मतलब क्या है कि नाउन और प्रोनाउन का अगर पेयर आइडेंटिफाई करना सीख गए तो दो तीन ऑप्शंस तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएंगे। कैसे एलिमिनेट होंगे? पहले तो ऐसे समझ में आएगा कि क्या करना है, और उसके बाद भी अगर दो तीन ऑप्शंस यहाँ बच गए तो बाकी के आप ऐसे एलिमिनेट कर दोगे। क्या स्टेप नंबर टू क्लियर है सभी को? स्टेप नंबर वन क्या था? सबसे पहले फर्स्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई किया। स्टेप नंबर टू क्या था? उन स्टेटमेंट में हमने नाउन और प्रोनाउन के पेयर्स ढूंढे, ऑप्शंस को एलिमिनेट किया कि अगर गलत पेयर है तो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया।
अब बात करते हैं स्टेप नंबर थ्री की। अब आपको स्टेप नंबर थ्री में बच्चों क्या करना है, आपको हो सकता है स्टेप नंबर टू से ही आंसर मिल जाए। अगर आपको स्टेप नंबर टू से भी आंसर नहीं मिल रहा, अब आपको क्या ढूंढना है बच्चों, रिलेटिव प्रोनाउन ढूंढना है। क्या ढूंढना है आपको? Relative pronoun. Relative pronoun का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है, विच एक रिलेटिव प्रोनाउन है। क्या कोई बच्चा, आप लोगों को पता होगा आप लोगों को हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है। हु हम किसके लिए यूज करते हैं? लिविंग थिंग्स के लिए, या फिर और स्पेसिफिकली बोलूं हु हम किसके लिए यूज करते हैं स्टूडेंट्स? पर्सन्स के लिए, इंसानों के लिए हम who use करते हैं, या फिर पेट एनिमल्स के लिए हम who use करते हैं। विच हम किसके लिए यूज करते हैं? विच हम नॉन लिविंग थिंग्स के लिए यूज करते हैं। और हम किसके लिए यूज करते हैं विच को? हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं। तो आपको चार सेंटेंसेस दे रखे थे, पी क्यू आर एस दे रखा था, क्यू में लास्ट में लिखा हुआ था बटरफ्लाई, ध्यान से समझना, इसके स्टार्टिंग में लिखा हुआ था हु, इसके लास्ट में लिखा हुआ था विमेन, और इसके स्टार्टिंग में लिखा हुआ था विच। तो क्या कोई मुझे बता सकता है कि क्या-क्या कॉम्बिनेशंस होने चाहिए ऑप्शन में? हु को किस लिए यूज करते हैं? इंसानों के लिए, मतलब विमेन के बाद हु आएगा, विमेन के बाद हु आएगा, मतलब एक कॉम्बिनेशन क्या बनेगा बच्चों? P R. जिस भी ऑप्शन में पी आर कॉम्बिनेशन है वो आपका आंसर है। बटरफ्लाई के बाद क्या आएगा? विच। क्यों? क्योंकि विच को हम एनिमल्स के साथ या नॉन लिविंग थिंग्स के साथ यूज करते हैं। एक कॉम्बिनेशन आपका क्या हो जाएगा? क्यू और एस। तो जिस भी आपके क्वेश्चन में ये पी आर वाला कॉम्बिनेशन है या आर क्यू एस वाला कॉम्बिनेशन है, वही आपका आंसर है। हमने सबसे पहले नाउन प्रोनाउन पेयर्स ढूंढे, उससे काम नहीं चला तो हमने क्या ढूंढा? रिलेटिव प्रोनाउन ढूंढा। अब रिलेटिव प्रोनाउन से भी काम नहीं चलेगा तो हमें लास्ट में क्या ढूंढना पड़ेगा? कंजंक्शन। अगली चीज आप लोग क्या ढूंढेंगे? कंजंक्शन। देखो अब कंजंक्शन की कुछ बात करते हैं। वैसे कंजंक्शन वाला टॉपिक्स मैं डील करूंगी अपने आगे आने वाली वीडियोस में, इसमें बहुत डिटेल में समझाऊंगी। जनरली PARAJUMBLES के जो क्वेश्चंस होते हैं वो या तो नाउन प्रोनाउन वाले पेयर से हो जाते हैं या तो वो कंजंक्शन से हो जाते हैं। कोई कोई क्वेश्चन रिलेटिव प्रोनाउन से भी हो जाता है। कंजंक्शन बहुत बेसिक सी चीज बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल एक आपका कंजंक्शन है because, एक आपका कंजंक्शन है एज, एक आपका कंजंक्शन है सिंस। इन तीनों को मैंने एक कैटेगरी में रखा और बाकी तीनों को मैंने एक लिखा हेंस, एक मैंने कंजंक्शन लिखा देयरफॉर और एक मैंने कंजंक्शन लिखा सो। इन तीनों को मैंने अगली कैटेगरी में रखा। क्या मैं कह सकती हूँ कि because, as और सिंस से पहले रिजल्ट आता है और इनके बाद रीजन आता है?
इन तीनों के तीनों से पहले रिजल्ट आता है और इसके बाद एक रीज़न आता है। जबकि अगर मैं इन तीनों कंजंक्शन की बात करूं, इनसे पहले एक रीज़न आएगा और बाद में एक रिजल्ट आएगा, बिल्कुल ऑपोजिट। तो आपको पैराजम्बल में ढूंढना है कि पी क्यू आर एस में से कौन सा वाला रिजल्ट है और कौन सा वाला रीजन है, उस ऑर्डर में उनको लगा दो। बिकॉज एज सिंस कंजंक्शन मिल गया तो पहले रिजल्ट आएगा फिर रीजन आएगा, और अगर हेंस देयरफॉर सो मिल गया तो पहले रीजन आएगा फिर रिजल्ट आएगा। एग्जाम्पल से समझना, मैंने लिखा ही वॉज इल, रिजल्ट है या रीजन है? ही वॉज इल रीजन है, जिसका रिजल्ट क्या निकला? He did not attend the class. ये क्या है बच्चों? He did not attend the class, this is a result. ये हमारा रिजल्ट है, ये हमारा रीजन था, ये हमारा रिजल्ट है। तो अगर मुझे इन तीनों कंजंक्शन मिल रहा है तो पहले रिजल्ट आएगा फिर रीजन आएगा। He did not attend the class because he was ill, he did not attend the class as he was ill, he did not attend the class since he was ill. और अगर मुझे ये तीनों कंजंक्शंस मिल रहे हैं तो he was ill hence he did not attend the class, he was ill therefore he did not attend the class, he was ill so he did not attend the class. क्या ये कंसेप्ट क्लियर है कंजंक्शन का? तो हमने चार स्ट्रैटेजीज पढ़ी। क्या क्या वो हमने चार स्ट्रैटेजीज पढ़ी? पहले हम फर्स्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद हम नाउन प्रोनाउन पेयर्स देखेंगे, उसके बाद हम रिलेटिव प्रोनाउन देखेंगे और उसके बाद हम कंजंक्शन देखेंगे। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ में आया होगा। जिनको समझ में नहीं आया, मैं अपने आगे आने वाली वीडियोस में एग्जाम्पल्स डिस्कस करूंगी जो हमारे प्रीवियस ईयर पेपर्स में आए हुए हैं, जिससे कि आप इन स्टेप्स को वहां अप्लाई कर पाओगे। Thank you very much.